Hello friends, welcome back to my channel Khushbu and Shetty vlog में आपका स्वागत है। और आज हम जा रहे हैं कहीं घूमने के लिए, आप लोग को मैं आगे आगे पता चले जाएगा। और आज हम जा रहे हैं मतलब यहाँ पे हमारे यहाँ पे एक डैम है, वो देखने के लिए जा रहे हैं। और यहाँ पे देखो मतलब ये ऊपर मतलब रास्ता है डैम के पास जाने का। तो मतलब देखो कितनी घने जंगल है मतलब ऊपर जा मतलब ऊपर से फिर नीचे दिखता है। और यहाँ पे देखो कितने घने जंगल है, दोनों साइड में पूरा जंगल ही जंगल है। और यहाँ पे देखो ये गेट है यहाँ पे मतलब सब फैमिली वाले घूमने के लिए भी आते हैं। और यहाँ पे डैम है, यहाँ पे हमारे यहाँ पे बहुत बड़ा डैम है। तो आज हम लोग वही देखने के लिए आए हैं। और यहाँ पे देखो ये गेट है, बाहर का जो एंट्री गेट है ना वो, और जो ये लोखंड वाला गेट जो सामने आप लोग को दिख रहा है ना, वो नीचे साइड जाता है। वो आगे से आप लोग को पता चलेगा कि मतलब कहाँ रास्ता गया है वो। तो नीचे नहीं जाने देते हैं अभी, क्योंकि अभी बंद कर दिया है। पहले जाने देते थे लेकिन अभी नहीं जाने देते, क्योंकि सब अंदर जाके पानी में नहाते भी बहुत है ना मतलब अगर अंदर जाने देंगे तो फिर सब पानी में नहाने जाते हैं, तो वहाँ पे मतलब ख़तरा है, तो इसकी वजह से नहीं वहाँ पे अलाउ करते हैं। और यहाँ पे देखो आ, हम दोनों मतलब ठंडी भी मतलब बहुत लग रही थी, क्योंकि सामने इतना सारा पानी भरा हुआ है, तो ठंड तो लगेगी ही। और ये गेट के अंदर का जैसे हम एंट्री करते हैं ना, तो ये सामने ऐसा ऑफिस जैसा बना हुआ है। यहाँ पे मतलब जो साफ़ सफाई वगैरह करते हैं, जो यहाँ पे जो संभालते हैं, वो उनका ऑफिस है यहाँ पे। और यहाँ पे देखो थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा आप लोग को पानी। और बहुत बड़ा डैम है, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा है। और यहाँ पे यही पानी यहाँ पे सब खेत वगैरह में और मतलब बिजली बनाने के लिए बहुत यहाँ से ही मतलब यूज़ होता है। और यहाँ पे देखो कितना बड़ा डैम है, तीन चार तरफ से पानी मतलब नदी है, तो उसी के ऊपर बना बनाया हुआ है डैम। देखो एक दो इस साइड से है और एक उस साइड से है। और यहाँ पे दो तीन नदी के ऊपर इतना बड़ा डैम बना हुआ है। और यहाँ पे देखो सब यहाँ से सब देख रहे हैं, क्योंकि मतलब यहाँ पे ना यहाँ से पूरा व्यू बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे देखो कितना बड़ा डैम है और पानी के बीच में ना मतलब ऐसे पहाड़ भी है। और और देखने में बहुत सुंदर लगता है। और देखो उस साइड भी पहाड़ है और सामने की तरफ़ भी है। मतलब जहाँ जहाँ पे नदी मतलब आई है ना, वहाँ वहाँ पे सब जगह पे पहाड़ है। और देखो कितना सुंदर लग रहा है और पानी पूरा नीला नीला दिख रहा है। और यहाँ ये मतलब बहुत गहरा है ना, इसके वजह से अंदर जाने नहीं देते हैं। और यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखोगे तो नीचे रास्ता बना हुआ है। तो अगर वहाँ पे अगर कुछ काम होता है ना या फिर गाड़ी, बड़ी गाड़ी होती है ना, वही जा सकती है। और मतलब वैसे घूमने के लिए नीचे नहीं जाने देते हैं। और यहाँ पे बारिश के टाइम पे तो बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है, बहुत ज़्यादा। उस टाइम पे तो मतलब अंदर भी नहीं आने देते हैं क्योंकि बहुत लोग पानी देखने के लिए आते हैं और मतलब अंदर भी सब बहुत लोग चले जाते हैं। इसकी वजह से बारिश के टाइम पे यहाँ पे पूरा बंद होता है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी सीढ़ी है। और ये वहाँ जो दिख रहा है ना, वहाँ से मतलब डैम का पानी छोड़ते हैं। और वहाँ से सब ऐसे नहर जैसा बना हुआ है ना, वहाँ से फिर सब जगह पे पानी जाता है। नहर के मतलब सहारे और सब जगह पानी पहुँच जाता है। और यहाँ पे देखो कितना मतलब मुझे तो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था क्योंकि इतना पानी देख के ना मतलब इतनी शांति थी ना वहाँ पे कि ऐसा लग रहा था बस बैठ के मतलब देखते रहो। और मतलब बहुत शांति थी एकदम, ऐसा लग रहा था कि मतलब कोई भी नहीं आजू बाजू एकदम शांति से बैठ के बस पानी को देखते रहे देखते रहे। और यहाँ पे देखो बीच में ऐसा मतलब ऑफ़िस जैसा बनाया हुआ है, उसमें मतलब ऐसा जैसा पुल जैसा छोटा सा बनाया हुआ है ना, उसके अंदर जाके वहाँ से देखते हैं। वहाँ पे मेज़रमेंट है कि मतलब पानी का लेवल कितना ज़्यादा होता है या कम होता है, उस हिसाब से फिर डैम से पानी छोड़ देते हैं। अगर ज़्यादा रहेगा तो डैम मतलब नुकसान हो सकता है उसको। तो उसके वजह से वहाँ पे मेज़रमेंट हुआ है तो अगर अगर उससे ज़्यादा अगर पानी होगा तो फिर वहाँ पे मतलब पानी को छोड़ देते हैं, ज़्यादा मतलब भरने नहीं देते डैम को। और यहाँ पे मतलब यहाँ पे तो एक ही है डैम और ये बहुत बड़ा है, ये देखो पीछे कितना दूर तक है। और हम लोग बहुत टाइम तक बैठे थे वहाँ पे। और यहाँ पे देखो पेड़ पौधे भी बहुत अच्छे लग रहे थे। और इस पौधे में तो एक भी पत्ते नहीं थे। ये देखो पूरा मतलब पत्ते झड़ गए थे या फिर ऐसे ही इसका पेड़ है पता नहीं मुझे, लेकिन ये भी बहुत अच्छा लग रहा था। ऐसे लग रहा था कि इसमें एक भी फूल पत्ते कुछ नहीं है, शायद मतलब पत्ते झड़ गए होंगे। और यहाँ पे देखो बैठने के लिए भी बनाया हुआ है, आप बैठ के मतलब अच्छे से नज़ारे को बहुत एंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ पे सब फ़ोटो निकाल रहे थे और वीडियो बना रहे थे, क्योंकि इतना अच्छा जगह पे मतलब घूमने के लिए आए और फ़ोटो ना निकाले, ये तो हो नहीं सकता है। तो इसकी वजह से देखो यहाँ पे मेरे हस्बैंड बैठे हैं ऊपर और यहाँ से बैठ के देख रहे हैं। और देखो कितना दूर तक ऊपर से अगर नीचे देखेंगे ना तो अगर आदमी लोग अगर नीचे जाएँगे ना तो बहुत छोटे छोटे दिखते हैं। जैसे चींटी होती है ना, वैसे दिखते हैं नीचे। जो मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में बताया था ना, जो गेट बंद था, वो गेट ऐसे नीचे जाता है वहाँ पे। लेकिन वहाँ पे नीचे अभी अलाउ नहीं करते। और एक बहुत पहले एक बार मैं आई थी और तभी मैंने देखा था नीचे मतलब काम चल रहा था। तो मतलब सब आदमी लोग थे ना, बहुत छोटे छोटे दिख रहे थे। जैसे चींटी होते हैं ना, चींटी एकदम छोटी सी दिखती है वैसे। और यहाँ ऊपर से बहुत अच्छे नज़ारे दिखते हैं। और ये देखो, यहाँ पे एक पौधा भी है, एक पेड़ है, बहुत मोटा था। और यहाँ पे अच्छे से मतलब पूरा बना दिया है बैठने के लिए भी। ये जो दिख रहा है ना, वो बैठने के लिए बनाया हुआ है। और पीछे साइड में छोटा सा एक गार्डन भी है, मतलब वहाँ पे भी बैठ के टाइम स्पेंड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखो ऐसे बनाया हुआ है यहाँ पे बैठकर। और यहाँ पे ऊपर में वहाँ पे गार्डन है, मतलब ज़्यादा बड़ा तो नहीं है गार्डन, लेकिन छोटा सा बनाया हुआ है ऐसे बैठने के लिए। और वो भी बहुत सुंदर था। और यहाँ पे देखो मतलब पेड़ पौधे तो बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, और हर जगह पेड़ पौधे लगे हुए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे भी ये ऑफिस है, क्योंकि यहाँ पे जो काम करते हैं ना उनके लिए ये सब बना हुआ है। क्योंकि देखभाल करने के लिए आ, मतलब दूर से तो आ नहीं जा सकते ना, इसकी वजह से वहीं पे उन लोग ने ऑफिस बनाया हुआ है और इसकी देख रेख करते हैं। और यहाँ पे देखो छोटा सा गार्डन भी है, ये भी बहुत सुंदर गार्डन है, छोटा सा है लेकिन बहुत सुंदर है। और हर जगह पौधे लगे हुए, मतलब आ, मतलब वातावरण बहुत ही अच्छा था। और यहाँ पे देखो पूरा हरा भरा एकदम ऐसा लग रहा है कि बहुत सुंदर लग रहा था मुझे तो। और यहाँ पे देखो मैं धूप में इधर उधर खूब एंजॉय कर रही थी। और यहाँ पे ना ऐसे सीढ़ी जैसे बनाया हुआ है, और यहाँ पे साइड साइड में इतना सुंदर सुंदर मतलब येलो येलो फूल और पत्ते थे ना, बहुत अच्छे लग रहे थे। ये किस किस पौधे, क्या इसका नाम क्या पता मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये भी मतलब एक लाइन में ऐसे मतलब ऐसे लगते है कि बिछा दिए गए हैं। और यहाँ पे देखो ऐसे ऊपर जाने के लिए बनाया हुआ है, वहाँ पे भी जाके बैठ सकते हैं। और कितने पीले पीले यहाँ पे झाड़ है और मतलब एक बराबर लाइन में तो बहुत अच्छे लग रहे थे। और यहाँ पे देखो सीढ़ी मतलब ऊपर तक है और यहाँ पे मैं चल चल के थक गई थी ना, तो यहाँ पे फिर मैं थोड़े टाइम बैठ गई, क्योंकि वहाँ पे भी नीचे भी हम लोगों ने बहुत वहाँ पे घूमा ना, तो अभी यहाँ पे भी चल चल के फिर ऊपर हम लोग जा रहे थे। और यहाँ पे देखो वाइट जो होता है ना, कद्दू बोलते हैं, वो यहाँ पे था। मैं तो देख के चौंक गई कि ये भी यहाँ पे लगाया हुआ है या फिर पता नहीं अपने से पौधा हो गया है। और बहुत अच्छा लग रहा था वाइट कलर का जो सब्जी बनाने के लिए नहीं यूज़ करते वाइट वाला भोपला और कद्दू जो बोलते हैं, वो वाला भी था यहाँ पे। और यहाँ पे देखो सब लोग यहाँ पे पिकनिक बनाने के लिए भी आते हैं, क्योंकि यहाँ पे बच्चे फैमिली सब लोग आते हैं यहाँ पे। और मतलब एक तरह से पिकनिक ही हो जाता है, मतलब कहीं भी बैठ के अपना पिकनिक कर सकते हैं और पूरी फैमिली के साथ आके। और यहाँ पे देखो कितना सुंदर लग रहा है, ये ऊपर साइड में बनाया हुआ है गार्डन। और यहाँ पे देखो कितने बड़े-बड़े पौधे लगे हुए, झाड़ लगे हैं। और यहाँ पे मुझे ये भी बहुत अच्छा लगा, मतलब सीढ़ी, जो सीढ़ी नहीं है जो गार्डन में बीच में चलने के लिए बनाया होता है ना, वो ऐसे लादी जैसा लगा हुआ है। और उसके बीच में ऐसे जो वाइट कलर के कंकड़ होते हैं ना, गिट्टी बोलते हैं, वो लगाया था डिजाइन, तो वो भी बहुत सुंदर लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि कोई डिजाइन बना हुआ है। और फिर हम लोग यहाँ पे नीचे आ गए वहाँ से घूमते घूमते। और मतलब हर जगह ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे है, मतलब एक बराबर में कहीं नहीं है। उस साइड भी मतलब सब ऐसे ऐसे मतलब पहाड़ जैसा है ना, तो उस उस हिसाब से बनाया गया है। और इस तरफ जो है ना वो एंट्री गेट है। और यहाँ पे भी देखो इस तरफ से भी दिखता है। और यहाँ पे भी मतलब सब फैमिली लोग यहाँ पे भी, यहाँ से भी देख सकते हैं, वहाँ से भी दिखता है और यहाँ पे से भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखो अंदर जाने के लिए तो यहाँ पे गेट बंद है, लेकिन उस साइड से देख सकते हैं। और यहाँ से भी व्यू बहुत अच्छा था और धूप भी इतनी अच्छी लग रही थी ना, क्योंकि अभी ठंडी का मौसम है तो बाहर भी ठंडी लग रही थी, इतनी धूप थी तो भी मुझे ठंडी लग रही थी, क्योंकि पता नहीं मुझे ना बाहर धूप में भी बहुत ठंडी लग रही थी। और यहाँ पे देखो कितना अच्छा लग रहा है नज़ारा। और ये जो सामने जो दिख रहा है ना वो रास्ता है, जो मैंने आपको बताया था, जो गेट बंद था ना वो वाला रास्ता नीचे जाता है। तो यहाँ पे फ़िलहाल अभी नहीं जाने देते हैं। और ये देखो पूरा डैम है, कितना बड़ा है। दिखने में तो बहुत एकदम छोटा दिख रहा होगा, लेकिन बहुत बड़ा है ये। पेड़ पौधे देखो कितने छोटे छोटे दिख रहे हैं, लेकिन वो भी बहुत बड़े बड़े हैं और बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़ा है ये। हमारे यहाँ पे यही एक डैम है। और ये देखो यहाँ से पूरा आ, मतलब घेरा हुआ है ताकि नीचे कोई ऐसे वो ना कर सके। और इसके ऊपर भी मैं तो ऊपर चढ़ के देख रही थी। और यहाँ पे यहाँ पे जो मैंने आप लोग को बताया था ना, यहाँ पे ऑफिस है और उस तरफ एक शेर का मूर्ति रखा हुआ था ऊपर में। और यहाँ पे फिर अभी पूरा हम लोग ने घूम लिया और अभी हम घर पे जा रहे हैं। और अभी यहाँ पे ना अलग ही प्रकार के कोई मतलब पौधे थे और मैं फिर वही देख रही थी कि मतलब किस चीज़ के पौधे हैं। और उस साइड जो लगा हुआ है ना वही इस साइड में लगा हुआ है। वो ना एकदम हरे हरे थे और अजीब टाइप के पत्ते थे उसके, और इसकी वजह से फिर मैं देख रही थी। और यहाँ पे कितनी अच्छी धूप निकली हुई है। मुझे तो अभी ठंडी में ना धूप में बैठना बहुत अच्छा लगता है, इसकी वजह से मुझे, मैं धूप में ही अभी चल रही थी, जैसे छाँव में आ रहे थे ना वैसे ठंडी लगने लगती थी। तो अभी हमने पूरा घूम लिया यहाँ पे। और इस जगह को मतलब Madhuban dam बोलते हैं इस डैम को। तो यहाँ पे एक ही इतना बड़ा डैम है, बाकी तो यहाँ पे नहीं है। और यहाँ पे देखो ये एंट्री गेट जो है, यहाँ पे मेन गेट ये है और यहाँ पे इसे एंट्री करते हैं। और यहाँ पे देखो मतलब बोर्ड वगैरह तो कुछ नहीं लगा हुआ है, लेकिन बस ऐसे नॉर्मल सा गेट बना हुआ है। और यहाँ पे फिर हम लोग घर पे जा रहे थे, हम लोग ने अच्छे से घूम लिया यहाँ पे। और ये देखो यहाँ पे मतलब ज़्यादा लोग तो नहीं आते, बहुत कम लोग आते हैं, लेकिन अच्छा लगता है आने में। और अभी हम घर की तरफ जा रहे हैं। और आई होप वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।